तो ममा आज हम कहा जा रहा है और किते दिन के लिए आएंगी गणपती से तो हम पूरी डैकॉरेशन दिखाएंगे कैसे करेंगे और कैसे ला रहे हैं सब कुछ हम आपको दिखाएंगे व्लॉग में रजाएं साथ में तो हमने लेनी है ओ तो हुट पाट्स बने हैं यहां पे ही शॉप्स लग देखो आगे की साइड वहां पे है ना गनपती जी है पर मेभी यहां पे छोटे हैं हम थोड़े बड़े बड़े अभी लेंगे सबी इको फ्रेंडली गनपती जी है क्योंकि हम हमेशा इको फ्रेंडल लाते हैं हम इन्वार्मेंट बचा रहे हैं यह गनपती जी में कलर कर रहे हैं अगे बार बार के नंगे बहुत बड़े जाती है नहीं लग देखने आए क्या इस पीपीब गई थी आए लेकर आए उनको लगा की है जो प्रेंडल लेकर बार के नंगा बहुत बड़ा जा लेकर आए पैको रहे हमारे कंपती जी इस किन कलर है ना वाला तो नों ने बहुत सारी पैन रखी है यह वाली लेलो चाहे हाँ हाँ यह वाली बात तक भी संवेल लेनिया था कि नीचे बिछाने के लिए ना आसन के लिए इसमें लम्न होगा इसमें लम्न ओले तो तो डंग भी नहीं दिखाने वाली उतोर न्यान भी इसमाब्छ तो गनपती जी आपको कि नहीं देखने को मुझे ने पूरा घर ना फैला दिया लुक क्योंकि हमें सजावट करनी है इसले क्या है मुझे यह सबसे गंदा काम लगता है मुझे गंदगी इंटे के बाद भी हम सिर्फ वहीं पर है कि हमें कहां भें सोब पर सैट करने है टैडू की हालत तो खराब हो गए बहुत समझ नहीं हो रहा है कौन से डारेक्शन में गंदू को रखना चाहिए क्योंकि यह वारी डारेक्शन और यह वारी में नहीं रख सकते वास्तुक साश्त्र तो यह वाली सॉली अभी थोड़ा हमारे पड़े तूले में दूले के लेगा हैं तो माइन मत करना अबने चाहदर लगाएं किया रहे हैं सोफा है इसमें बोलो क्या बोल रही थी साब सफाई करनी है मेरे गंदू करनी तो सिर्फ आपी के है क्यों थे और पड़े लगने के बार यह ऐसा कुछ दिखता है पड़े काफी लंग है मुझे नी बदातला पड़े इतना है कुछ डिसाइड हुआ कि हमने सैंडर टेबल महां पर लगा दिया अब उनके उपर गंद पती जी को स्थापित करेंगे तो बजने वाले हैं और ताइम ही हो गया अभी हमें खाना गाया है और सोने जा गया है अब भी डेकोरेशन नहीं होई है डेकोरेशन में अर्ली मार्निंग उठके करूंगे तो अभी के लिए गुट नाइट सुबा मिलता है तो डेकोरेशन स्टार्ट हो गई है यह दो डुपटे होते हैं उनसे पीछे से सजाया है क्योंकि बहुत साई डुपटे हैं और इनसे डेकोरेशन भी बहुत अच्छी होते हैं अब ममा अपने सारी निकाल के लाएं यह पीछे ममा ऐसे पंडाल की तरह डालेंगे वह जो ऐसे क्रॉस करके और वहां पर बीच में गन्नू को बिठाएंगे हैं वहां पर कितना मस लग रहा ना कि अंदर बैच जाओ अखे आफसे कि अधने मैंने बीच दुकती है वहां इससी क्या बना होगी वह शत्या कि हैंगे यां वहां इस्वा जोद क讲 ईया होग है ना जोद़ कर बीच अटकल केसा को प्ड़ा है पलमस सारünüz बांट को रहाएं आटकलत को पापा बोल यहाँ पूरी डैकुरीशन हो गई है चाहा बजने वाले सब लोग हमारे आमने अंटीों को सबको इंवाइट किया है पूजा के लिए शाम की शाम और यहां पे हमने चाहतर रिखाई है आज क्या हो रहा है यहां पे कौन सी पूजा गणी चतुर्ती आज और गनपती जी आया ना तो एक बारी गनपती पापा बोल दो गनपती पापा बोल रिया सबसे पहले फूल रखा है यह आज़ती की थाल है इसमें दिया जलेगा यह हमारे लटको पाल यह प्रशाद प्रशाद और भी है लेकिन एक्स्ट्रा यह गोला रखा है यह दिया है जो कि फूड़े 10 दिन जलेगा यह हमारे गन्नू आज़ती का अज़ती का दोलक मैं आज़ती का प्रशादी का और और पी चीज़े थी, I'll show you लुक पूरा इंतुजाम कर रहता है, ममी ने बजन किर्थन का सब आंटी आएंगे और हल लगली बचाएंगे मजा आने वाला है, पूरा व्लॉग देखिएगा, don't skip any part रात की आरती जरू देखिएगा जएगे प्रवा प्रवा करें क्यों कि ड़काप अवगर्स साम की आरेत Ama बिल्नी बिल्नी झाला Bruce अभीका हाथ पीछे करनीचे करो कोड़विषे तैनका सानी अब क्या करोगे तुम लोग पूचा करोगे कैसे करोगे एचे वाला पूचा करोगे दम दम पूचा करोगे कौन से वाली आर्टी का होगे जैसी का करोगे जैसीरह नहीं वाली शिंदू लाल चड़ाया वाली शिंदू लाल चड़ाया जैसीगा पाड़ी नहीं पाड़ी नहीं है पाड़ी नहीं पाड़ी नहीं पाड़ी नहीं है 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 पाड़ी नहीं है